जब दिल की राहें ब्लॉक हो जाए तब ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए ज़रूरी है एक बाईपास। आज हम जानेंगे कि कैसे bypass surgery देती है एक नई ज़िंदगी। नमस्कार दोस्तों, मैं नेहा स्वागत करती हूँ आपके हेल्थ केयर चैनल मेडफो पर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे bypass surgery काम करती है और किस स्टेज पर ये ज़रूरी होती है। वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले ये समझते हैं कि bypass surgery होता क्या है। जब हमारे दिल तक ब्लड सप्लाई करने वाली कोरोनरी आर्टरीज़ में ब्लॉकेज हो जाती हैं तो हमारे दिल तक सही से ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाता और इस ब्लॉकेज को ख़त्म करने के लिए डॉक्टर्स एक सर्जरी या फिर ऑपरेशन करते हैं जिसमें एक अलग रास्ता बनाया जाता है जिससे दोबारा हमारे दिल तक सही से ब्लड और ऑक्सीजन पहुंच सके। ऐसे कौन से कारण हैं जब हमें bypass surgery की ज़रूरत पड़ सकती है, चलिए जानते हैं। एथेरोस्क्लेरोसिस यानी कि प्लाक का जमा हो जाना। जब आर्टरीज में फैट या फिर प्लाक हद से ज़्यादा जमा हो जाता है जो ब्लड के फ्लो को ब्लॉक कर देता है और जिससे हार्ट अटैक का रिस्क भी बढ़ता है। कोरोनरी आर्टरी डिसीज CAD ये एक कॉमन कंडीशन होती है जिसमें आर्टरीज नैरो यानी कि पतली हो जाती है या फिर ब्लॉक्ड हो जाती है, जिसकी वजह से हार्ट को ऑक्सीजन बिल्कुल नहीं मिल पाता है और CAD एक प्रमुख कारण माना जाता है bypass surgery के लिए। एंजाइना या फिर चेस्ट पेन, जब हमारे दिल को सही से ब्लड का फ्लो नहीं मिल पाता है तब लोगों को चेस्ट पेन या फिर एंजाइना जैसी तकलीफ़ें हो सकती हैं और अगर नॉर्मल मेडिसिन या फिर किसी और तरह के ट्रीटमेंट से आपको असर नहीं होता तब आपको bypass surgery की ज़रूरत पड़ती है। इसके बाद एक प्रमुख कारण होता है हार्ट अटैक। अगर किसी पेशेंट को हार्ट अटैक आ चुका है और उनकी जो आर्टरीज़ है वो ब्लॉकेज की वजह से डैमेज हो चुकी हैं तो इस केस में भी bypass surgery की ज़रूरत पड़ती है। मल्टीपल ब्लॉक्ड आर्टरीज़ यानी कि एक से ज़्यादा आर्टरीज़ जब ब्लॉक्ड हो जाती है और सीवियर यानी कि ज़्यादा ब्लॉक्ड हो जाती है तो इस केस में भी bypass surgery की नीड पड़ सकती है। ऑपरेशन से पहले आपके डॉक्टर आपको कुछ टेस्ट बता सकते हैं जो कि कराने ज़रूरी होते हैं, तो चलिए जानते हैं कौन से हैं वो टेस्ट। सबसे पहले आता है एंजियोग्राफी। इस टेस्ट में एक डाई टूल होता है जिसको आपकी आर्टरीज में डाला जाता है और एक्सरे की मदद से देखा जाता है कि कहाँ पर और कितनी ज़्यादा ब्लॉकेज है। ECG एक सिंपल और नॉर्मल टेस्ट है जो आपके हार्ट के इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को रिकॉर्ड करता है, जैसे कि आपका जो हार्ट है वो कितनी तेज़ी से पंप कर रहा है या फिर आपके जो पिछले हार्ट अटैक्स होते हैं वो उनको रिकॉर्ड या फिर डिटेक्ट पता करने में भी हेल्प करता है। स्ट्रेस टेस्ट, इस टेस्ट में पेशेंट को थोड़ी एक्सरसाइज कराई जाती है, दवाइयाँ खिलाई जाती हैं, उसके बाद उनके हार्ट को मॉनिटर किया जाता है और ये चेक किया जाता है कि स्ट्रेस में पेशेंट का हार्ट कितना अच्छे से वर्क कर रहा है या फिर वो कितना स्ट्रेस को झेल पा रहा है। ब्लड टेस्ट किए जाते हैं जिसमें पेशेंट के किडनी के function, cholesterol level, sugar level, इन सबको चेक किया जाता है। ये बेसिकली ओवरऑल हेल्थ को चेक किया जाता है पेशेंट की ऑपरेशन करने से पहले। चेस्ट एक्सरे, इसमें पेशेंट के लंग्स और हार्ट को चेक किया जाता है, देखा जाता है कि उसमें कोई और प्रॉब्लम तो नहीं है जो ऑपरेशन के दौरान या फिर बाद में पेशेंट को तकलीफ दे सकती है। बात करेंगे कि बाईपास सर्जरी होती कैसे है, इसका प्रोसीजर क्या होता है। bypass surgery में डॉक्टर आपके शरीर के किसी हिस्से में, जैसे कि लेग हो गया, चेस्ट हो गया, उसमें से हेल्दी ब्लड वेसल को निकालते हैं और उसी ब्लड वेसल को ब्लॉक्ड आर्टरीज के आगे और पीछे प्लेस कर देते हैं ताकि जो ब्लड का फ्लो है हार्ट तक वो दोबारा से नॉर्मल हो सके। और इस प्रोसेस को जनरल एनेस्थीसिया के अंडर ही किया जाता है, जिस पूरे ऑपरेशन में आपको 3 से 6 घंटे लग सकते हैं। डिपेंड करता है कि कितनी आपकी जो आर्टरीज़ है वो ब्लॉक्ड है और कितनी आर्टरीज़ आपके वहाँ पे नई प्लेस करना। आज के समय में बाईपास सर्जरी को बहुत इफ़ेक्टिव ऑपरेशन माना जाता है, लेकिन इसका डिसीजन आपको और आपके डॉक्टर को साथ मिलकर ही लेना चाहिए। आज की वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आयुष्मान योजना के तहत मुफ्त इलाज कराने के लिए या फिर बिना आयुष्मान कार्ड से भी मुफ्त इलाज पाने के लिए आज ही मेडफो के हेल्पलाइन नंबर 88569 88569 पर कॉल या मैसेज।